जी आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार फ्यूचर ऑनलाइन क्लासेस सोनपुर में। आज हम इस वीडियो में bihar deled entrance exam 2024 के लिए Kiran publication पुस्तक के जीके के सेट नंबर 8 को करने वाले हैं, जिसमें महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे। इससे पहले ऑलरेडी हमने जो है आपको bihar deled entrance exam के लिए more than sufficient set practice चल रहे हैं और इसके 7 नंबर सेट को भी कंप्लीट करा लिया गया है। आप प्ले लिस्ट में जाकर जो है वीडियो को देख सकते हैं, जहाँ पर आपको सारे वीडियो उपलब्ध रहेंगे। अभी हम जिस प्रश्न को करने वाले हैं ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपसे निवेदन है कि आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। चलते हैं प्रश्न के ऊपर। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपका जो यहाँ पर आपका पहला प्रश्न है कि मिस वर्ल्ड उपाधि जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी। ऑप्शन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, पहला ऑप्शन है सुष्मिता सेन, ऐश्वर्या राय, शिल्पा शेट्टी और रीता फाड़िया। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो प्रश्न आपसे पूछा है मिस वर्ल्ड, तो मिस वर्ल्ड खिताब जीतने वाली भारत की प्रथम महिला जो थी वो कोई और नहीं बल्कि रीता फाड़िया थी। कौन थी? रीता फाड़िया थी। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका 4 हो जाएगा। सुष्मिता सेन की बात कर लेंगे तो सुष्मिता सेन भी जो है जीती थी, लेकिन यह जो है आपके मिस यूनिवर्स जीती थी। क्या जीती थी? मिस यूनिवर्स, याद रखिएगा। इसने क्या मिस यूनिवर्स जीती थी। ऐश्वर्या राय जो है आपने मिस वर्ल्ड जीता था, ऐश्वर्या राय भी जो है जीती थी मिस वर्ल्ड, समझ गए, मिस वर्ल्ड। लेकिन यहाँ पर प्रथम बोला है तो प्रथम महिला जो थी आपका रीता फाड़िया थी। रीता फाड़िया ही पहली बार जीती थी, समझ गए। रीता फाड़िया जो है सबसे पहले जीती थी। उसके बाद जो है आपकी मिस वर्ल्ड दूसरी जीतने वाली ऐश्वर्या राय बच्चन है, जो कि 1994 में ये जीती थी, समझ गए। लेकिन रीता फाड़िया जो है आपका 1966 में ही जीती थी। और अगर हम बात कर ले मिस यूनिवर्स बनने के लिए आपका सुष्मिता सेन की, तो इन्होंने 1994 में ही जीती थी, समझ गए। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको देख लीजिएगा, पूछ लिया जाता है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका हो जाएगा 4 नंबर। क्लियर है जी। चलिए अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, प्रश्न संख्या आपका जो है यहाँ पर दूसरा नंबर है कि राष्ट्रपति के चुनाव में निम्न में से कौन सा भाग लेता है। अब बताइएगा, राष्ट्रपति के चुनाव जो होता है उसमें निम्न में से कौन सा भाग लेता है। पहला देखिएगा, संसद के दोनों सदनों एवं राज्य विधानसभा के सभी निर्वाचन सदस्य, या संसद के दोनों सदनों के सदस्य, या संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, या संसद और विधानसभा के सभी निर्वाचित सदस्य। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निम्नलिखित में से जो है संसद के दोनों सदनों एवं राज्य विधानसभा के सभी निर्वाचित सदस्य जो है भाग ले सकते हैं, समझ गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका 1 हो जाएगा। याद रखिएगा, इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? 1 हो जाएगा। क्लियर है ना जी। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर आपका जो है 73 नंबर है कि पहला विश्व युद्ध किस वर्ष आरंभ हुआ था। काफी महत्वपूर्ण और इजी प्रश्न है। आप सभी लोगों को मालूम है कि अमेरिका के जो है जो राजकुमार थे उनकी हत्या होने के बाद जो है प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई थी और यह जो है 1914 में शुरू हो गया था, समझ गए। 1914 से लेकर आपके 1918 वर्ष तक चला था। और ये कब शुरू हुआ था? तो आपका जो है यह 28 जुलाई को, 28 जुलाई 28 जुलाई 1914 को शुरू हुआ था। और अमेरिका के राजदूत की हत्या हो गई थी, इसलिए जो है यह राजकुमार की हत्या हो गई थी, इसलिए जो है प्रथम विश्व युद्ध का कारण यही था। समझ गए। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन 2 हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर है कि भारत के प्रथम नाभिकीय संयंत्र जो है नाम क्या है बताइएगा, उर्वशी, अप्सरा, कामिनी या रोहिणी। तो भारत की जो है प्रथम नाभिकीय संयंत्र जो है वो कोई और नहीं बल्कि अप्सरा है, याद रखिएगा। भारत की जो है प्रथम नाभिकीय संयंत्र जो है क्या है, अप्सरा है। भारत का प्रथम नाभिकीय संयंत्र अप्सरा है, जिसकी स्थापना जो है मुंबई में की गई थी, याद रखिएगा। इसकी स्थापना जो है मुंबई में की गई थी और कब की गई थी, तो 1956 ईस्वी में किया गया था। कब किया गया था, 1956 ईस्वी में किया गया था। इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी 2 हो जाएगा। क्लियर है। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा 75 नंबर। तो ये 75 नंबर प्रश्न आपका बोल रहा है कि तटीय मैदान और उत्तरी भारतीय मैदान में उत्कृष्ट मिट्टी के प्रकार होते हैं, यानी तटीय मैदान की बात कर रहा है और उत्तरी भारतीय मैदान की बात कर रहा है, वहां पर किस तरह की मिट्टी जो है पाई जाती है। यहाँ पर देखिएगा लेटराइट मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी और जलोढ़ मिट्टी। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि भारत के जो है तटीय मैदान या भारत के जो है उत्तरी मैदान में जो है जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, जो काफी उपजाऊ मानी जाती है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन 4 हो जाएगा। और ये काली मिट्टी जो होती है काफी उपजाऊ मानी जाती है किसके लिए, कपास की खेती के लिए। कपास की खेती के लिए जो है काली मिट्टी सबसे उपयुक्त मानी जाती है। समझ गए। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन 4 हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और आपसे निवेदन है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो please like share and subscribe जरूर कीजिएगा। अगले प्रश्न के ऊपर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है काफी थोड़ा लंबा है, इसको हम थोड़ा छोटा करते हैं ताकि आपको ऑप्शन सही तरीके से दिखेगा और आप इस प्रश्न का उत्तर जो है सही तरीके से दे पाइएगा। यहाँ पर देखिएगा प्रश्न संख्या 76 है और ये जो आपका इकोनॉमिक्स से शायद लिया गया है। तो ये देखिएगा, प्रति व्यक्ति आय मापने के लिए निम्न में से किस फॉर्मूला का इस्तेमाल किया जाता है। प्रति व्यक्ति आय मापने के लिए जो है हम लोग किस फॉर्मूला का उपयोग करते हैं। यहाँ पर ऑप्शन देखिएगा, पहला वाला कि विभिन्न उद्योगों की कुल आय और उद्योग में कार्य करने वाले कामगारों की संख्या, दूसरा सरकार की कुल राजस्व और कुल जनसंख्या, परिवार की कुल आय और परिवार के सदस्यों की कुल जनसंख्या, राष्ट्रीय आय और कुल जनसंख्या। तो इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन आपका यहाँ पर डी हो जाएगा, यानी कि राष्ट्रीय आय बराबर सॉरी राष्ट्रीय आय भागा जो है कुल जनसंख्या से जो है हम जो है प्रति व्यक्ति जो है आय मापते हैं। क्या करते हैं, प्रति व्यक्ति जो है आय को मापते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन 4 हो जाएगा। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा 77 नंबर। तो ये प्रश्न आपका जो है बोला जा रहा है कि भारत में अंग्रेजों के लिए फ्रांसीसी चुनौतियों निम्नलिखित में से किस युद्ध के बाद जो है समाप्त हो गया? प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध, वांडीवास का युद्ध या श्रीरंगपट्टनम का युद्ध। तो मुझे बताइए आप लोग कि भारत में जो है विदेशों से यानी ब्रिटिशों के फ्रेंच जो आपका है फ्रांसीसी चुनौतियां जो है किस युद्ध के बाद जो है समाप्त हो गया। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि भारत में अंग्रेजों के लिए जो है फ्रांसीसी चुनौतियों जो है आपका वांडीवास के युद्ध के बाद जो है समाप्त हो गया। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका 3 हो जाएगा। और वांडीवास का युद्ध जो है आपका कब हुआ था? तो 1760 ईस्वी में जो है हुआ था, याद रखिएगा। वांडीवास का युद्ध जो है हुआ था, जिसमें फ्रांसीसी को हराकर जो है पौंडीचेरी पर कब्जा किया गया था। समझ गए, इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन 3 हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा हड़प्पा से रिलेटेड है। हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी? बताइएगा। लोथल जो है एक प्रकार का जो है हड़प्पा सभ्यता के लिए बंदरगाह है और आपको बताना है कि हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल जो है, एक हिस्सा लोथल है जो कि जिसकी खुदाई जो है किसने किया था। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, ऐसे तो आपको हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है दयाराम सहनी और राखल दास बनर्जी ने किया था, कब? 1921 ईस्वी में, और कई कई बुकों में आपको 1922 में मिलता है, समझ गए। लेकिन आपको यहाँ पर लोथल की बात कर रहे हैं तो लोथल को जो है खुदाई जो है कराया था SR Rao ने। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। किसने कराया था? SR Rao ने। इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर आपका 3 हो जाएगा। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर है कि भारत में सिक्कों की ढलाई का एकमात्र अधिकार जो है खाली स्थान के पास होता है। जो आपके भारत में सिक्के होते हैं, जो आपने देखा होगा, उसको जो है ढलाई करने के लिए यानी उसका निर्माण करने के लिए सबसे ज्यादा अधिकार किसके पास होता है? भारतीय स्टेट बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक, भारत सरकार, भारत की सुरक्षा मुद्रण एवं मीटिंग निगम लिमिटेड के पास। तो देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा इस प्रकार का मतलब जब ये प्रश्न यहाँ पर आया है तो भारत में जो सिक्के होते हैं वह जो है उसके ढलाई का जो काम होता है ना, उसको जो है भारत सरकार के पास जो है अधिकार होता है। तो इस प्रश्न का उत्तर जो है ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, यानी 3 नंबर हो जाएगा भारत सरकार। क्लियर है। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा 80 नंबर प्रश्न है और यहाँ पर आपका प्रश्न बोल रहा है कि इस संस्थान की स्थापना जो है 1878 में ब्रिटिश इंपीरियल फॉरेस्ट स्कूल के रूप में किया गया। वर्तमान में वन शोध संस्थान यानी फॉरेस्ट रिजर्व इंस्टीट्यूट FRI कहा जाता है, यह कहाँ पर स्थित है? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत का वन अनुसंधान संस्थान उत्तराखंड के देहरादून में स्थित है और इसकी स्थापना 1906 ईस्वी में किया गया था। तो यह जो है कहाँ पर है? तो ये जो है देहरादून में है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए हो जाएगा। समझ गए। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका है कि उस वीजा का नाम क्या है जो आपके 23 यूरोपीय देशों की यात्रा करने के सक्षम बनाता है? बताइएगा उस वीजा का जो है क्या नाम है जो कि आपको 23 यूरोपीय देशों की यात्रा करने का सक्षम बनाता है? Euro visa, Europe visa, Baltic visa या सेरेंग वीजा। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि सेरेंग वीजा की नीति के अंतर्गत जो है नागरिकों को जो है सेरेंग क्षेत्र यानी कि 180 दिनों की अवधि में जो है आप जो है क्या कर सकते हैं कि 26 यूरोपीय राष्ट्र के शामिल 90 दिनों में ठहर सकते हैं, 23 यूरोपीय देशों की यात्रा कर सकते हैं। तो वह जो वीजा है आपका कौन है? वो आपका जो है सेरेंग वीजा है। कौन है? सेरेंग वीजा। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका 4 हो जाएगा। ऑप्शन आपका 4 हो जाएगा। समझ गए। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका 82 नंबर है। ईसाइयों का त्यौहार जो है ईस्टर सामान्य किस दिन मनाया जाता है? देखिएगा ईसाइयों का त्यौहार जो है ईस्टर काफी महत्वपूर्ण है और यह जो है छुट्टी के दिन का होता है और यह जो त्यौहार होता है आपका रविवार को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो रविवार को मनाया जाता है ईस्टर। समझ गए।
यह जो है कब मनाया जाता है? रविवार को मनाया जाता है। समझ गए, मतलब यीशु के पुनर्जीवन के याद में जो है इस पर्व को मनाया जाता है ईस्टर। और ये जो है ईसाई धर्म का जो है सबसे महत्वपूर्ण पर्व माना जाता है। इसका आंसर आपका ऑप्शन 4 हो जाएगा। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका 83 नंबर है, 23वीं शताब्दी के अहोम साम्राज्य भारत के किस भाग में फला फूला? यानी आपको बताना है कि 23वीं शताब्दी में जो आपके अहोम साम्राज्य था वह भारत के किस क्षेत्र में जो है बढ़ा यानी फला फूला, दक्षिण भारत में, पूर्वी भारत में, पश्चिम और उत्तरी भारत में। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि 23वीं शताब्दी के अंतर्गत जो है अहोम साम्राज्य जो है वह भारत के जो है आपके निम्नलिखित में से जो है पूर्वी भाग में यानी मध्यकालीन युग की बात करेंगे तो असम में ब्रह्मपुत्र घाटी के अहोम साम्राज्य का उदय हुआ और यह जो है कहाँ पर हुआ? तो पूर्वी आपके भारत में जो है इसका क्या हुआ, काफी जो है फला और फूला। इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका 2 हो जाएगा। समझ गए। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका 84 है कि बॉम्बे हाई कोर्ट में 3 बेंच कोर्ट है, नीचे दिए गए 4 शहरों में से कौन सा बॉम्बे हाई कोर्ट के बेंच में एक हिस्सा नहीं है? नागपुर, पणजी, पुणे और औरंगाबाद। यानी बॉम्बे हाई कोर्ट जो होता है ना, वहां पर क्या है कि 4 शहरों का एक ही जगह जो है बेंच रखा गया है। तो आपको बताना है कि इसमें से जो है 4 शहरों में से कौन सा बॉम्बे हाई कोर्ट के बेंच में से नहीं है, तो बताइए कौन सा है। तो बॉम्बे हाई कोर्ट महाराष्ट्र के नागपुर, औरंगाबाद और गोवा की राजधानी पणजी के क्षेत्र शाखा स्थापित की है, लेकिन जो ये आपका पुणे है इसका नहीं है। यानी अगर हम बात कर लेंगे नागपुर की बात कर ले, पणजी की बात कर ले या आपका औरंगाबाद की बात कर लेंगे तो ये क्या है कि बॉम्बे हाई कोर्ट के अंतर्गत ही आता है, लेकिन पुणे जो है नहीं आता है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। समझ गए। अगले प्रश्न की हम यहाँ पर बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर आपका बोला जा रहा है कि नीचे हिंदी फिल्मों के संगीत निर्देशकों की जोड़ी दी गई है, इनमें से कौन सा एक आपस में मतलब सगे भाई है, बताइएगा। यहाँ पर है लक्ष्मीकांत और प्यारेलाल, नदीम और सरवन, कल्याण जी और आनंद जी और शंकर और जयकिशन। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि निम्नलिखित में से जो है आपके संगीत निर्देशकों की जोड़ी दी गई है और इसमें से जो है एक आपस में सगे भाई है, वो आपके जो है कल्याण जी और आनंद जी क्या है कि गुजरात में एक प्रसिद्ध जो है भारतीय संगीतकार के रूप में जाने जाते हैं और ये दोनों आपस में भाई है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। समझ गए। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका 86 नंबर है, निम्नलिखित में से किस हाई कोर्ट की बेंच पोर्ट ब्लेयर में संचालित होती है और अंडमान और निकोबार में न्यायपालिका के सर्वोच्च संस्थान है? मद्रास उच्च न्यायालय, कोलकाता उच्च न्यायालय, तेलंगाना उच्च न्यायालय, पटना उच्च न्यायालय। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि निम्नलिखित में से जो है वो हाई कोर्ट का बेंच जो है पोर्ट ब्लेयर में संचालित होती है और अंडमान निकोबार में न्यायपालिका की सर्वोच्च संस्थान होती है, तो वो कोई और नहीं बल्कि वो आपका कोलकाता उच्च न्यायालय है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्या है? कोलकाता उच्च न्यायालय। समझ गए, कोलकाता उच्च न्यायालय, option number 2 is correct answer. अगले प्रश्न की हम बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका जो है 87 नंबर है, स्टारबर्ग शहर यूरोपीय संसद की आधिकारिक सीट है, स्टारबर्ग किस यूरोप शहर में स्थित है? फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, बेल्जियम और स्विट्जरलैंड। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो ये आपका स्टारबर्ग शहर जो है यूरोपीय संसद अधिकारी क्षेत्र में आता है, यह जो है आपका फ्रांस में स्थित है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। समझ गए जी।
अगले प्रश्न की हम बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका है कि the security print and minting corporation India limited यानी कि SPMCIL को अपना स्वयं और सिक्योरिटी पेपर मिल मिला है जो बैंक नोट के लिए कागज का उत्पादन करता है, यह कहाँ स्थित है? कोलकाता पश्चिम बंगाल, देवास मध्य प्रदेश, नासिक महाराष्ट्र, होसांग मध्य प्रदेश। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि UNCTA जो आपका मतलब SPMCIL है, जिसको जो है मतलब सिक्योरिटी पेपर मिला है जो कि नोटों के कागज को उत्पादन करता है करेगा, तो वह जो यह स्थित है यह होशंगाबाद मध्य प्रदेश में स्थित है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका 4 हो जाएगा, होशंगाबाद मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? होशंगाबाद मध्य प्रदेश। समझ गए। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर आपका जो है 89 नंबर है, व्यापार और विकास को संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यानी कि UNCTAD व्यापार निवेश और विकास के मुद्दों से निपटने के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा स्थापित एक स्थायी अंतर सरकारी निकाय है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क, ब्रुसेल्स, जिनेवा और पेरिस। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? तो देखिएगा मैं आपको बताना चाहूंगा कि UNCTAD जो कि व्यापार और विकास के संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन है, इसका व्यापार निवेश जो है यह जो है स्थापित है और यह सरकारी निकाय है और इसका मुख्यालय जो है आपका निम्नलिखित में से जो है अंगटाई, यानी कहने का मतलब है कि ये जो है आपका जिनेवा में स्थित है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका 3 हो जाएगा। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं जो कि आपका इस सेट का अंतिम प्रश्न है 90 नंबर। तो इस प्रश्न का उत्तर दीजिएगा। देखिए यहाँ पर स्पेन और पुर्तगाल के संसद को क्या नाम दिया गया है? यह नाम उनके मध्यकालीन में रखा गया है। बताइएगा कैंडेला, अल पेसो, डूमा और कॉटेक्स। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि स्पेन और पुर्तगाल का जो संसद का नाम है वो आपका कॉटेक्स है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका 4 हो जाएगा। इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका 4 हो जाएगा। आप सभी लोगों से निवेदन है कि आप लोग जो है ये सेट नंबर आपका 8 है जो कि आपका किरण पब्लिकेशन पुस्तक का है, जीके का है, और आप लोग मुझे बताइए कि आपके ये 20 प्रश्नों में से जो है कितना आपका सही हो रहा है। कमेंट जरूर कीजिएगा, बताइए अपना स्कोर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। ओके, धन्यवाद।